Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग देखेंगे GIMS college of nursing Greater Noida, जिसका पूरा नाम government institute of medical sciences है, जो कि Greater Noida गौतम बुद्ध नगर में लोकेटेड है। आज हम इसमें देखेंगे BSC NURSING की seats कितनी है कैटेगरी वाइज, इसकी फ़ीस क्या है, प्लेसमेंट क्या है और इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देखेंगे कि स्थापना कब हुई, इन सभी से रिलेटेड। तो वीडियो के साथ लास्ट तक जुड़े रहिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। इसी के साथ आप लोग ये भी कमेंट करिए कि अगला वीडियो किस कॉलेज पर बनाऊं। वीडियो थोड़े दिनों में पड़ सकती है, मगर वीडियो ज़रूर पड़ेगी आप जिस पर कमेंट करेंगे। तो वीडियो के साथ लास्ट तक जुड़े रहिए। तो सबसे पहले देख लीजिए 2023 में इस कॉलेज में कितनी सीटें थी। 2023 में इस कॉलेज में पहले देख लीजिए इसका कोड क्या है, कॉलेज का कोड क्या है। कॉलेज का कोड ये है, पूरा नाम है college of nursing government institute of medical sciences Greater Noida, जो कि गौतम बुद्ध नगर में लोकेटेड है, गवर्नमेंट कॉलेज है। तो आप लोग देख सकते हैं जो सीट मैट्रिक्स जारी की गई थी अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी के द्वारा, abvmu के द्वारा, उसके टॉप पर ये कॉलेज था। तो काफ़ी बढ़िया कॉलेज है। उसके बाद आगे देखिए, आगे आप लोग देखेंगे तो इसमें हम seats की बात, जैसे कि ये कैटेगरी वाइज, कैटेगरी वाइज अगर seats की बात करें तो देखिए seats कितनी है इसमें कैटेगरी वाइज। तो देखिए जनरल की, जनरल की 24 सीटें हैं इसमें, जनरल कैटेगरी की 24 सीटें हैं। और ईडब्ल्यूएस जो कि जनरल कैटेगरी में आते हैं, बीकर सेक्शन होता है उनका, उस उनके लिए 6 सीटें हैं। और ओबीसी कैंडिडेट के लिए 16 सीटें हैं, एससी के लिए 12 सीटें हैं। और यहीं बात करें एसटी कैंडिडेट की, एसटी कैंडिडेट के लिए 2 सीटें हैं। तो टोटल मिलाकर ये 60 सीटें होती हैं। तो टोटल इस कॉलेज में 2023 तक, 2023 तक 60 सीटें थी इस कॉलेज में। 60 सीटों पर किसके द्वारा एडमिशन दिया जाता है? abvmu के द्वारा, अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी लखनऊ के द्वारा एड, एग्जाम करवाया जाता है सीनेट, जिसके माध्यम से आपको इसमें एडमिशन दिया जाएगा। अब देखिए आगे इसके बात करें फीस स्ट्रक्चर के बारे में, तो इसकी फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है अन्य कॉलेज के मुकाबले। तो देखिए जैसे अगर इसके पूरे टोटल फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो इसकी ट्यूशन फीस, जहां अदर गवर्नमेंट कॉलेज की ट्यूशन फीस मात्र बारह हज़ार है, आप किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज की ट्यूशन फीस देख लीजिए बारह से बीस हज़ार के बीच में है गवर्नमेंट कॉलेज की ट्यूशन फीस, जो कि अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड हैं, सीनेट एग्जाम के द्वारा एडमिशन देते हैं। तो अगर इस कॉलेज में बात करें ट्यूशन फीस की, तो इसमें पचास हज़ार ट्यूशन फीस है, तो काफ़ी ज़्यादा है इसमें ट्यूशन फीस। अगर हॉस्टल फीस की बात करें तो छत्तीस हज़ार हॉस्टल फीस है, छत्तीस हज़ार हॉस्टल फीस है। कुछ ट्रांसपोर्ट फीस है जो कि इंक्लूड नहीं किए हैं, करीब पाँच सौ या हज़ार रुपये ट्रांसपोर्ट फ़ीस है। तो उसके बाद और बाकी बात करें तो लाइब्रेरी फ़ीस की, तो पाँच सौ रुपये आपकी लाइब्रेरी फ़ीस लगेगी। बाकी आपका दस हज़ार जो है सिक्योरिटी फ़ीस लगेगा, जो कि आपको फोर्थ ईयर में रिटर्न कर दिया जाएगा। फोर्थ ईयर में आपको रिटर्न कर दिया जाएगा सिक्योरिटी फ़ीस। तो ये देखिए कुछ मेजर जो फीस के रिसोर्सेज थे वो हमने लिया है, बाकी कुछ नर्स एसोसिएशन चार्ज हैं, ये सब छोटी मोटी फीसें थी, तो ये देख लीजिए। उसके बाद आगे बात करें, आगे देखिए टोटल फीस की बात करें, अगर फर्स्ट ईयर टोटल फीस कितनी थी है इसकी, तो काफ़ी ज़्यादा इसकी फ़ीस है, लगभग प्राइवेट के बराबर इसकी फ़ीस है। फर्स्ट ईयर की टोटल फीस एक लाख सत्ताईस हज़ार आपको देना पड़ जाएगा, एक लाख सत्ताईस हज़ार फर्स्ट ईयर की इसकी फ़ीस है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है अदर गवर्नमेंट्स कॉलेज के मुकाबले देखे जाए तो। उसके बाद और अगर आगे की बात करें तो देखिए इसका कुछ मेन गेट है कॉलेज का, GIMS का ये मेन गेट है। उसके बाद देखिए ये मेन गेट है। अगर इसके एफिलिएशन, इसके निर्माण की बात करें तो पहले ये किससे एफिलिएटेड था, तो देखिए पहले एफिलिएटेड किससे था, तो पहले इसका पूरा नाम देख लीजिए, government institute of medical sciences is a medical college in Kasna में है। कासना, देखिए कासना Greater Noida में ये लोकेटेड है, इसका पूरा लोकेशन है कासना Greater Noida. उसके बाद इसकी स्थापना कब हुई, तेरह मई 2008 को इसकी स्थापना हुई। पहले ये किससे एफिलेटेड था, पहले ये किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी जो कि लखनऊ में है, kgmu के नाम से जानी जाती है, उससे ये एफिलेटेड था, उससे एफिलेटेड था। उसके बाद इस कॉलेज का लक्ष्य क्या है, जैसे हर इंस्टीट्यूट का अपना एक लक्ष्य होता है, तो उसी तरह इस कॉलेज का भी ये अपना इसका लक्ष्य था, where healing teaching and discovery come together. उसके बाद इसके चेयरमैन कौन है, चेयरमैन जो है chief secretary government of Uttar Pradesh के जो चीफ सेक्रेटरी हैं इसके चेयरमैन हैं। और इसके डायरेक्टर की बात करें तो ब्रिगेडियर राकेश गुप्ता इसके डायरेक्टर हैं। और अगर इस कॉलेज की और बातें करें तो देखिए इसका इंस्टीट्यूशन का जो प्रोफाइल लिस्ट है, अब उसकी बात करें तो देखिए सबसे पहले ये पैरामेडिकल के बारे में बात कर लेते हैं। पैरामेडिकल के भी इसमें करीब दो या तीन कोर्स हैं। तो देखिए पैरामेडिकल में चेयरमैन कौन है, चेयरमैन एक ही रहेंगे डॉक्टर राकेश गुप्ता। इसके बाद देख लीजिए कॉलेज का कोड दिया गया है पैरामेडिकल के लिए, पैरामेडिकल स्कूल GIMS गौतम बुद्ध नगर चालीस साठ। उसके बाद प्रिंसिपल का नाम दिया गया है, कॉन्टैक्ट पर्सन नेम दिया गया है। उसके बाद ये देखिए लैंडलाइन नंबर दिया गया है, एड्रेस पूरा दिया गया है। अब अगर बात करें इसके कोर्सेज की तो आपको डिप्लोमा कोर्सेज में मिल देखने को मिल जाएगा पैरामेडिकल में डिप्लोमा कोर्सेज लैब टेक्नीशियन, जिसको डीएमएलटी कहते हैं, जो यहाँ से डीएमएलटी करना चाहता है डीएमएलटी के लिए काफ़ी बढ़िया कॉलेज है। उसके बाद एक्सरे टेक्नीशियन के लिए तो डीएमएलटी की तीस सीटें हैं और एक्सरे टेक्नीशियन की भी तीस सीटें हैं, जो कि कब से स्टार्ट हैं, दो हज़ार इक्कीस से स्टार्टेड हैं। तो आप लोग देख सकते हैं। अगर इसमें एडमिशन लेना है आपको पैरामेडिकल में डिप्लोमा में तो आपको जो यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी के द्वारा फॉर्म रिलीज होता है, जो कि आपके ट्वेल्थ के इंटर और हाई स्कूल के मेरिट के बेस पर होता है, तो उसके आधार पर आपको इसमें एडमिशन मिल जाएगा। अब बात करें nursing की, तो nursing की इसमें एकमात्र कोर्स चल रहा है। nursing का अगर बात करें तो एकमात्र कोर्स चल रहा चल रहा है कौन, वो बैचलर ऑफ साइंस है, जो कि 2021 से चल रहा है और अप्रूव्ड सीट कितनी है, 60 सीटें हैं। उसके बाद कुछ इसके देखिए चेयरमैन, प्रिंसिपल नेम, उसके बाद कॉलेज का कॉन्टैक्ट नंबर, ये सब चीज़ें दी गई हैं। और अगर बात करें आगे तो इसमें एडमिशन किसके द्वारा मिलेगा, तो एडमिशन के लिए आप लोग जान ही रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में nursing एडमिशन एक स्टेट लेवल का एंट्रेंस एग्जाम होता है, जिसको यूपी सी नेट के नाम से जाना जाता है, Uttar Pradesh common nursing entrance test, जो कि कंडक्ट करवाया जाता है अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी के द्वारा, ये सबको पता है। और इस बार 2024 में ये सी नेट का एग्ज़ाम कब होगा, 2024 में सी नेट का एग्ज़ाम 2 जून को होगा, 2 जून 2024 को। और इसका फॉर्म अप्रैल के फर्स्ट वीक या मार्च के लास्ट वीक तक आ जाएगा। और आगे बात करें तो कितना नंबर चाहिए इसके लिए, इसके लिए नंबर की बात करें तो देखिए इसका cutoff, जैसे कि गवर्नमेंट कॉलेज का cutoff थोड़ा हाई रहता है, तो इस बार भी देखिए cutoff जो है लगभग, अगर हम फर्स्ट राउंड की बात करेंगे, फर्स्ट राउंड काउंसलिंग की बात कर रहे हैं, क्योंकि देखिए लास्ट राउंड तक जो है cutoff काफ़ी कम चला जाता है। अगर फर्स्ट राउंड की बात करें तो ओबीसी को काफ़ी बढ़िया कॉलेज है तो 135 प्लस नंबर ओबीसी के लिए चाहिए इसके लिए। और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए देखिए, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए ओबीसी से थोड़ा कम नंबर रहता है, फिर भी हो जाता है। मान लीजिए ईडब्ल्यूएस के लिए 132 प्लस रहेगा फिर भी हो जाएगा। और जनरल के लिए 137 प्लस। और एससी के लिए बात करें, एससी की एससी की बात करें तो एससी को समझ लीजिए 125, 120 पर हो जाता है और एसटी का 115 पर भी हो जाता है, क्योंकि देखिए एसटी की मात्र दो ही सीटें हैं, तो काफ़ी कम जो है एसटी की सीटें भी हैं। उसके बाद ये इसका इमेज है। तो और जो भी चीज़ें छूट गई हैं इसके बारे में या जो भी चीज़ें हमसे मिस हो गई हैं वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगला वीडियो किस इंस्टीट्यूट पर बनाऊं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जाते जाते आपको बता दूं कि इसमें BSC NURSING की 60 सीटें हैं। इसमें डिप्लोमा भी दो कोर्स चलता है, लैब टेक्नीशियन और एक्सरे टेक्नीशियन का। उसके बाद 2008 में इसकी स्थापना की गई। इसका पूरा लोकेशन, नाम और लोकेशन है government institute of medical sciences Kasna Greater Noida, जो कि भारत के एक उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। टोटल फीस एक लाख सत्ताईस हज़ार है और टोटल सीटें कैटेगरी वाइज भी आपको यहाँ पर दी गई हैं, तो आप लोग ये सब चीज़ें देख सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। धन्यवाद।